नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संधीप और चानल का नाम है Digital Indian लेके आया हूँ एक और टेक खब का एपिसोड फटा फट इसको स्टार्ट करते हैं पहले खबाजवारे जियो की तरफ से जियो ने अब एक के बाद एक धमाके कर रहा है तो आप ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के ओपर भी इन्होंने काफी काम करना स्टार्ट कर दिया है अभी जो इंडिया और शिलंका की जो सीरीज ओरियन के लेए राइट्स और इसको तमिल, तेल लेकिन यहां पर अपना कैमरा सेलेक्ट, एंगल जो सेलेक्ट कर सकते हैं, आप चाहे तो स्टंप के थूरू भी देख सकते हैं, आप चाहे तो किसी और एंगल से भी देख सकते हैं, तो मैश देखना हुआ है, पूरी तरगी से आपके हाथ में लगबग आप सोची स्टेड कि हम टीवी में देखते हैं तो जब रीपले टीवी वाले दिखाएंगे तभी हम रीपले देख सकते हैं लेकिन जियो ने बना दिया इसको इंटरक्टिव आप चाहे तो किसी भी पिछले ओवर को या किसी भी शॉट को अपने हिसाब से कर सकते हैं कस्टमाइज तो बहुत ही अच्छा यह फीचर है और आने वाले टाइम में चाहिए बदलने वाला है हमारा मैच देखने का experience पूरी तरीके से और मुझे तो दोस्तो ऐसा रखता है जब जियो ब्राट्बेंड आया है जियो उसके बाद जियो डिश भी आने वाला है क्या होगा आने वाला भविश है डेफिनेटली जियो करने वाला है कुस धमाके खबरे लेके आता रहूँगा आपके पास बढ़ते हैं फटाफट नेक्स कवर की तरफ दोस्तों जैसा कि हमेशा से होता रहा है आईफोन लेकर आयए कोई नए फीचर उसके बाद एएक के बाद एक कोपी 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 और नॉच के बाद आबा रहा है फेस अन्लॉक भी सबी लोग देने लगे हैं लेकिन अब आगया है फेस अन्लॉक सिर्फ साढ़े साथ अजार में जी हाँ आई भूमी ने लाँच कर दिया है 7,499 रूपे के अंदर Face Unlock का feature इसके अंदर Dual Camera फीचर भी है Flip Card के पर यह phone मिल रहा है थोड़ी सी गर में configuration की इसकी बात करो तो इसके अंदर आपको मिलता है Pone Change का display यानगी 5.45 इंच का display मिलता है इसके अंदर 1.3 GHz Quad 4 processor मिलता है Definitely Media Tech का processor है 8 Megapixel का इसके अंदर फ्रेंट camera और resolution की अगर हम बात को लो तो बहुत कम है 614 to 1280 का pixel आपको मिलेगा 3 GB की RAM मिलेगी इसके अंदर आपको 32 GB की मिलेगी store है और rear camera में आपको dual camera जैसे मिने बताया था 13 Megapixel प्लस 2 Megapixel का इसके अंदर rear camera मिलता है 3000 mh की बैटरी इसके अंदर मिलेगी 2 Megapixel सिरफ bookay बनाने के लिए bookay बनेगा नहीं बनेगा ये तो camera देखने के बाद ही मालुम पड़ेगा जल्दी इसके result भी आ जाएंगे लेकिन 7500 रुपे में आपको मिल रहा है आई बुमी का face unlock feature के साथ एक मैं extra आपको बता जाता हूँ अगर आप Jio का connection लेते तो 1200 रुपे का इसंदर आपको cashback मिलता है तो फिर effective की मज़ए 5000 के असपास रह जाएगी तो you can enjoy the Jio revolution with this phone also हम move on करते हैं next cover की तरह दोस्तो शाओ मिन ने लगबख सोच लिया है कि इंडिया के अंदर हमारे को एक के बादे करने धमाके तो me mix 2 का जो है हमारे पास एक video leak आगया है video leak के अंदर लेकिन मैं थोड़ा सा confused हूँ और आपको मैं थोड़ा सा clear करना चाहता हूँ मैं क्यों हूँ confused कि दो leak निकल के आए एक के अंदर जो camera है वो notch के right hand side में है और एक भी जो camera है वो बिल्कुल bottom में है तो कहने सकते कौन सा होगा real लेकिन इस तरह की boundary बनाना इस तरह की buzz create करना इनों company में सोच लिया है कि हमारे जैसे tech channel को use करना है और buzz create करना है मैं इस buzz में इनका support almost नहीं करता हूँ लेकिन खबर आई थी तो मैं आपको बता देता हूँ me mix 2 का वीडियो हो गया है leak और बताया जा रहा है कि इसके अंदर भी आपको wireless charging मिलने वाली है notch आपको मिलने वाला है अगर मैं बता हूँ इसके अंदर जो fingerprint के अंदर मिलने वाला है ये तो लगबल लगबल खबरे पकी हैं बाकी देखते हैं screen कैसी होगी और हम move on करते हैं next खबर की तरफ दोस्तो HTC company काफी बुरा हाल है और मानना पड़ेगा लेकिन मेहनत जो केता हिम्मत हारते नहीं है एक के बाद एक launch करते रहते हैं अपने फिलाल अभी update आया है Samsung जैसे बड़े-बड़े brand जो है Oreo का update नहीं दे पाए लेकिन HTC ने U Ultra के लिए Oreo का update निकाल दिया है तो अगर आप शायद शायद अगर आप HTC का U Ultra phone यूज़ कर रहे हैं तो आप अपने phone को upgrade कर सकते हैं इसके इंदर Oreo का update आपको अब मिल जाएगा दोस्तो अगली ख़बर है काफे interesting जो आ रहे है Google की तरफ से Google ने सलाम किया है दिव्यागों को और मैं भी salute करता हूँ उस डूडल को क्योंकि ये डूडल जो एरा Olympics में ले रहे हैं इससा उनको ध्यान में रखके बनाया गया है डूडल और काफी इसमें encourage किया गया है sports को उन खिलाडियों को जो दिव्यांग होने के बावजूद जो है ये दिखा देते हैं कि हम भी नहीं है किसी से कम तो मैं भी करता हूँ उस डूडल को salute आपने नहीं देखा है तो जाकर देखे गूगल पे बड़ा ही अच्छा डूडल बनाया है और ये ख़बर तो इसमें आनी बनती थी अगली ख़बर के बात करने हैं और ये रेडिमी 5 की तरफ से मंदिक पहले ऐसा होता था कि हर टेख कपर जो फेस्बूप और वाटसेप के अपडेट के बगर नहीं जाती थी आजकल तो ऐसा हो गया कि हर टेख कपर जो है मेरे ख्यासे शाओमी के अपडेट की बगर नहीं जाती है तो 15 मार्च को जो फोन होने वाला है लॉंच उसके बारे में शाओमी ने बोलाएगी ये हुआ एक पावर हाउस यानि की एक स्लिम पावर हाउस काफी पतला फोन होने वाला है तरकी से टीजर निकल के आई है स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो इसके इंदर आपको मिलेगा 5.7 इंचीज का आपको डिस्पले 1.8 गीगार्ट का ओक्ता कोर प्रोसेसर 5 मेगापिक्सल का फ्रेंट कैमरा 2 जिबी की रैम मिलेगी और एंड्रोइड का 7.1 का वजन मिलने वाला है 16 GB की सिंदर आपको स्टोरिक भी लेगी 12 मेगापिक्सल का सिंदर आपको रियर कैमरा मिलेगा 3300 mAh की सिंदर आपको बैटरी मिल सकती है तो ये बजट सेग्मेंट का फोन होने वाला है जैसा मैंने आपको बताया आज मैं आपको बता रहा हूँ मेरे को लगता है प्राइस होने वाले है 7000 से 8000 के बीच में मेरे ख्याल से 7990 रुपे का प्राइस सेग्मेंट इसका हो सकता है देखते हैं क्या करता है शाओमी 15 मार्च को जैसे ही फोन आएगा बताऊंगा आपको इसकी अपडेट बने रहेगा चैनल के अंदर आपको क्या लगता है दोस्तों आप भी कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या हो सकते है शाओमी की नई 15 मर्च को आने वाला जो फोन है उसकी अपडेट अगली ख़बर आ रहे है दोस्तों ZTE की तरफ से ZTE ने ने N3 स्मार्ट फोन अपना लॉंच कर दिया है जिसने 5000 mh की बैटरी है यानि कि चलता फिरता पावर बैंक होगा ये भी नॉर्मली दोस्तों इंडिया के अंदर लोग इस तरीकी का फोन नहीं पसंद करते है 4000 mh तक की बैटरी चलती है लेकिन 5000 में थोड़ा सा उपर हो जाता है Panasonic का भी फोन एक आया था Lenovo का भी फोन आया था पिछले साल लेकिन इतना चल नहीं पाया है लेकिन अब जो है ZTE Nubia ने भी लांच कर दिया 5000 mh की बैटरी के साथ फोन स्प्रेसिफिकेशन में आपको बता देता हूँ इसमें आपको मिलेगा 7.1 Noga पर चलता है इसके अंदर आपको Full HD Resolution मिलने वाला है 5.99 इंचिस की इसके अंदर आपको स्क्रीन मिलेगी 18 इस्टू 9 का इसके अंदर आपको Aspect Ratio मिलने वाला है Qualcomm का Snapdragon 625 का प्रोसेसर इसके अंदर होगा और इसके अंदर आपको 4 GB का RAM variant भी मिलेगा बागी जो USB है वो तो है 5000 mh की बैटरी तो अगर आप लेकिन अब तो काफे सारे फोन दोस्तों ऐसे हो गए ना जिनको हम पर्चेस कर सकते हैं इस सेग्मेंट में और खासकर जो 5000 से लेके 15000 तक का सेग्मेंट है वो तो लगबग MI खाई चुका है हमको इतना तो मतलब ऐसा होई गया है कि Samsung के फोन लगब 5000 से 15000 के बीच में जादा था dominating जो सेक्टर है वो MI ने पकड़ लिया है और number one smartphone हो गया है और एक बाद तो मैं दोस्तों आपको बताना भूली गया जैसे कि मैंने कल आपको टेक हबर में बताया था कि मैंने अपना Redmi का 5 जो है Note Pro भी मैंने बुक कर आजिया था और Redmi का Note 5 भी मैंने बुक कर आजिया था तो Note 5 तो मेरे पास आ गया है अब Note 5 Pro मेरे पास आने वाला है क्या बोलते हैं कर दे इसके unboxing फटा फट तो comment में लिखके मुझे बतायेगा और इसकी मैं दूँगा आपको पूरी detail और मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स वीडियो के अंदर तो जल्दी मिलता हूं दोस्तों आपसे नेक्स वीडियो के अंदर तब तक बने रिए चैनल के साथ Thanks a lot for watching